आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। काशी में बाबा विश्वनाथ के दरबार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो संकल्प लिया था, आज वो पूरा हो रहा है। आज PM MODI काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का लोकार्पण करके उत्तर प्रदेश की नगरी और अपने संसदीय क्षेत्र बनारस पहुंच रहे हैं। PM MODI क्रूज के जरिए घाट पर पहुंचेंगे, कलश में गंगा जल भरेंगे और फिर उसी जल से बाबा विश्वनाथ का जलाभिषेक करेंगे। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का हर एक हिस्सा सज धज कर पूरी तरह तैयार है। इस बेहद खास कार्यक्रम के लिए काशी विश्वनाथ कॉरिडोर ही नहीं बल्कि पूरे बनारस में विशेष इंतजाम किए गए हैं। PM MODI के आने से पहले ही काशी शिव के रंग में रंगी नजर आ रही है। इससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह के साथ खिड़किया घाट पहुंचे, जहां उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के आगमन के लिए बन रहे हेलीपैड, सीएनजी, पेट्रोल पंप सहित और दूसरे निर्माण कार्य का जायजा लिया। योगी आदित्यनाथ और जेपी नड्डा ने अपने परिवार सहित kashi vishwanath mandir में पूजन अर्चन किया। तो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का आज लोकार्पण करने के लिए PM MODI वाराणसी पहुंच रहे हैं और उससे पहले सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। तस्वीरें देख सकते हैं आप, सज धज कर काशी तैयार है, शिव के रंग में रंगी हुई नजर आ रही है पूरी काशी। और सीएम योगी आदित्यनाथ काशी पहुंच चुके हैं, जहां वो PM MODI का स्वागत करेंगे और PM MODI दो दिवसीय दौरे पर काशी में रहेंगे। तस्वीरें देख सकते हैं आप, भव्य तरीके से काशी सजकर तैयार है। बाबा विश्वनाथ कॉरिडोर के लोकार्पण के लिए सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। पहले जिस तरह से संकरा रास्ता था, अब उसे बदलकर एक भव्य कॉरिडोर बना दिया गया है। अब सीधा गंगा स्नान करने के बाद श्रद्धालु मंदिर में दर्शन पूजन कर सकेंगे। तो PM MODI का वाराणसी दौरा है और सबसे पहले काल भैरव मंदिर में दर्शन करेंगे और बाबा विश्वनाथ के दरबार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो संकल्प लिया था, आज वो पूरा हो रहा है। आज PM MODI काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का लोकार्पण करने उत्तर प्रदेश की नगरी और अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी, वाराणसी पहुंच रहे हैं। PM MODI क्रूज के जरिए घाट पर पहुंचेंगे। इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, क्या कुछ जानकारी है, किस तरह का माहौल देखने को मिल रहा है काशी में PM MODI के आगमन से पहले?
प्रधानमंत्री मोदी साढ़े दस बजे के करीब बनारस में आएंगे और वहां काशी कॉरिडोर की शुभारंभ करेंगे। इस दौरान जो शुभ मुहूर्त निकला है वो एक बज के सैंतीस मिनट से एक बज के संतावन मिनट का बीच का रखा गया है।
जी।
इस दौरान वहां बीएल संतोष और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और।
देव सिंह समेत तमाम नेता होंगे और वहां बीजेपी शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री समेत महानगर के अध्यक्ष और तमाम लोग होंगे। और आपको बता दें कि एक दस चालीस पर वाराणसी एयरपोर्ट मोदी पहुंचेंगे और सबसे पहले वो काल भैरव मंदिर जाएंगे और वहां आदेश लेंगे और आज के इस कार्यक्रम को वहीं से शुरुआत होगा और मंदिर से राजघाट और ललित घाट का भी दौरा करेंगे।
जी। जी।
इसी दौरान काशी कॉरिडोर के रास्ते में निरीक्षण करेंगे मोदी।
जी, तो विभांशु, किस तरह के नजारा देखने को मिल रहा है आज काशी में, जब इतनी बड़ी सौगात देने खुद PM MODI आ रहे हैं, तो क्या काशी शिवमय हो गई है, पूरी तरह से शिवमय सजी हुई नजर आ रही है, क्या कहेंगे?
जी, आपको बता दें कि काशी में आज एक सौ इक्यावन डमरू वादक से पूरा गूंज चुका है काशी और पूरे लाइटों से पटों से सजा दिए गए हैं, नाव पे बत्तियां लगाई गई हैं और पूरे काशी को पूरा भर दिया गया है। वहाँ बाबा शिव के आराधना में पूरा वहाँ भक्त जन वहाँ इकट्ठा हो चुके हैं।
जी। जी, और क्या कुछ जानकारी है, क्या कुछ अलग और नया देखने को मिल रहा है?
हाँ।
कॉरिडोर के जब लोकार्पण की बात हो रही है तो कुछ अलग देखने को जरूर मिल रहा होगा।
हाँ, आपको बता दें कि शंकराचार्य समेत समेत पाँच सौ धर्माचार्य को भी बुलाया गया है और दो सौ संत वहां शिव सती पाठ करते रहेंगे और इसकी गूंज में आज काशी पूरी गूंजती रहेगी। और इस आपको बता दें कि बीजेपी शासित राष्ट्र राज्यों के मुख्यमंत्री भी मौजूद होंगे और झालरों से पटी होगी काशी और इस, इसके साथ ही साथ आठ लाख दिव्य प्रसाद बांटने का भी कार्यक्रम रखा गया है।
जी। जी, विभांशु, सुरक्षा के इंतजाम को लेकर क्या कुछ जानकारी है?
जी, सुरक्षा के इंतजाम की अगर बात करें तो पूरे काशी को एक छावनी में तबादली कर दी गई है।
जी।
वहां पुलिस के पूरे इंतजाम किए गए हैं और प्रधानमंत्री मौजूद है तो वहां पे सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं।
जी, तो जब इस कॉरिडोर का लोकार्पण होगा तो क्या वहां पे आम जनता मौजूद रह पाएगी?
जी, आपको बता दें कि आम जनता के लिए पूरे प्रदेश में एलईडी स्क्रीन और लाइव के माध्यम से पूरे श्रद्धालुओं को इस काशी कॉरिडोर के उद्घाटन को दिखाने के लिए पूरी व्यवस्था की गई है।
जी।
वहीं देश भर में तमाम बड़े मंदिरों पे वहां लाइव प्रोग्राम का आयोजन किया गया है।
जी, घाट किस तरह से सजाए गए हैं विभांशु?
घाटों की बात करें तो घाटों को पूरा जहां जो पहले वहां कंजेस्टेड गलियां होती थी, अब काशी पूरी खुल गई है, आजाद हो गई है।
जी।
अब वहां आना जाना आसान हो गया है और पूरे काशी को भगवान शिव, शिव के गूंज से वहां गूंज हो रही है और साथ ही साथ पूरे सजावट, लाइट और अन्य बिरंगे लाइट शो का भी आयोजन किया गया है।
जी विभांशु, पहले सकरी गलियां होती थी तो अब उन, वो बदलाव कर दिया गया है, तो किस तरह से इंतजाम किए गए हैं जब कॉरिडोर बन के तैयार हो गया है और इससे जो बाहर से आने वाले यात्री रहेंगे, श्रद्धालु रहेंगे, उनके लिए कितना फायदेमंद रहेगा ये कॉरिडोर बनना?
जी, आपको बता दें कि पहले थोड़ी सी जगह थी और उसमें देश विदेश और देश के तमाम जगहों से श्रद्धालु आते थे और वहां पे भीड़, छोटी सी संख्या में भी लोग अगर मौजूद होते थे तो भीड़ हो जाती थी और खासकर सावन मास में।
जी।
तो इस बार आपको वो इम्पैक्ट सावन मास में दिखेगा जब श्रद्धालु वहां पहुंचेंगे और आराम से दर्शन कर सकेंगे। और आपको एक और चीज बताना चाहेंगे कि एक महीने तक चलेगा दिव्य काशी का कार्यक्रम पूरे प्रदेश में और देश में, और सोशल मीडिया पर इसकी लाइव भी दिखाई जा रही है।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु जुड़े थे लाइव और उन्होंने बताया कि काशी इस वक्त भगवान शिव के जयकारों से गूंज रही है और भव्य तरीके से सजाया गया है। बीजेपी के कई वरिष्ठ नेता और अन्य राज्यों के बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री भी मौजूद रहेंगे। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं और एकदम दुल्हन की तरह काशी को सजा दिया गया है। PM MODI का संसदीय क्षेत्र है और जिस तरह की आज सौगात देने वाले हैं PM MODI काशी को और देश को, तो उसको देखने के बाद आज पुख्ता इंतजाम किए गए, सुरक्षा के भव्य तरीके से सजाया गया है और काशी इस वक्त भगवान शिव के जयकारों से गूंज रही है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।